This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
थोड़े ही सेकंड के बाद आपको जो आपकी GitHub की Free RDP की लॉगिन डिटेल है, जो आईपी एड्रेस है, यूजर नेम है और पासवर्ड आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बस ये मैंने आपको इसलिए डाउनलोड करके दिखाया, इंस्टॉल करके, कि आपको यकीन हो जाए कि इस Free RDP में आप अपनी मर्जी से भी कोई सा भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आप क्रोम की प्रोफाइल जनरेट करना चाहते हो मल्टीपल, वो भी आप जनरेट कर सकते हो उस क्रोम प्रोफाइल जनरेटर से। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो तकरीबन टू जीबी तक इंटरनेट स्पीड चली गई है। अच्छा, ये तकरीबन तीन से चार जीबी तक भी चली जाती है। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में मैं आपको पीसी में GitHub की Free RDP क्रिएट करना सिखाऊंगा और ये GitHub की लॉन्ग ड्यूरेशन वाली Free RDP होगी। इसमें आपको फुल एडमिन एक्सेस मिलती है। उसके अलावा इस Free RDP में आप अपनी मर्जी से कोई सा भी सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल कर सकते हो और इसमें आपको विंडो सर्वर देखने को मिलता है। लास्ट इस वीडियो में भी मैंने आपको यही वाली Free RDP क्रिएट करना सिखाई थी, लेकिन वो rdp मैंने मोबाइल में क्रिएट करना सिखाई थी। तो इस वीडियो के कॉमेंट में बहुत सारे भाई लोग कह रहे हैं कि भाई हमें यही वाली Free RDP पीसी में क्रिएट करना सिखाएं, तो भाई हाजिर हो चुका है एक न्यू वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आपको पीसी में यही वाली Free RDP क्रिएट करना सिखाऊंगा। और इस वीडियो में भाई लोग कमेंट भी कर रहे हैं कि भाई मोबाइल में कुछ एरर आ रहे हैं, हालांकि एरर नहीं आने चाहिए। अगर आप इस वीडियो को फॉलो कर रहे हैं तो आपको कोई सा भी एरर मोबाइल में नहीं आना चाहिए, आपकी हंड्रेड परसेंट rdp बननी चाहिए। तो आज की वीडियो आप देख लें, हो सकता है कि आपसे कुछ भूल हो रही हो, कुछ मिस्टेक हो रही हो। आज की वीडियो देखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर आप मोबाइल में rdp बनाना चाहते हो तो आप ये वाली वीडियो जाकर देख सकते हो। अगर आप पीसी में बनाना चाहते हो तो आज की वीडियो आपने एंड तक लाजमी से देख लेनी है। अगर आज की इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो आपने आज की इस वीडियो को जरूर लाइक करना है। कोई प्रॉब्लम आती है तो आपने लाजमी से कमेंट करना है, मैं आपको उसका सोल्यूशन भी बताऊंगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे Paise Kamao चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह का इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहता हूँ। अब टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, सबसे पहले आपने अपना GitHub का अकाउंट ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपके सामने मेरा GitHub का अकाउंट ओपन है। उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपल यहाँ पर आपने न्यू रिपोजिटरी क्रिएट करनी है और यहाँ पर आपने रिपोजिटरी का नाम दे देना है। तो यहाँ पर मैं RDP फोर लिख देता हूँ क्योंकि RDP थ्री वाला नेम मैंने यूज कर लिया था। आप यहाँ पर कोई रैंडम नेम भी दे सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद आपने सिंपल यहाँ पब्लिक को प्राइवेट कर देना है और यहाँ से आपने क्रिएट रिपोजिटरी क्रिएट कर लेनी है। अब जैसे आप इस पेज पर आ जाए उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपने ब्राउजर में न्यू टैब ओपन करना है और यहाँ पर आपने TALESCALE सर्च करना है। यहाँ पर आपको नजर आ रहा है TALESCALE मैंने सर्च कर लिया है। अब आपने क्या करना है, पहले तो ये डाउनलोड वाले को न्यू टैब में ओपन कर लेना है और यहाँ से जाकर आपने अपने सिस्टम के अकॉर्डिंगली इसको यहाँ पर डाउनलोड TALESCALE फॉर विंडो, अगर आप आईओएस यूज कर रहे हो तो आपने वो डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर मैं फिलहाल विंडो सर्वर यूज कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर इसको विंडो के लिए डाउनलोड कर लूंगा। ठीक है, यहाँ से मैं इसको सेव कर लूंगा। यहाँ से फिर हम इसको बंद कर देंगे। अब आपने क्या करना है, ये वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना है। उसके बाद सिंपल आपने स्टार्ट कनेक्टिंग डिवाइसेस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपने साइन अप विद GitHub पर क्लिक करना है और इस TALESCALE वाली वेबसाइट को अपने GitHub के अकाउंट के साथ आपने ऑथराइज कर लेना है। ठीक है, यहाँ मैंने इसको कर लिया है। अब कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने बहुत सारी पहले भी आरडीपीज बनाई है तो उसका यहाँ पर मुझे डिटेल वगैरह शो हो रही है। आपने क्या करना है, आपने सिंपल सेटिंग पर आना है। सेटिंग पर आने के बाद यहाँ पर आपके सामने देखें कीज का ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जनरेट ओथ की का ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसको इनेबल कर लेना है रीयूजेबल को, ठीक है। उसके बाद सिंपल आपने जनरेट की पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने आपकी जो कीज होंगी वो जनरेट हो जाएंगी। आपने सिंपल यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने सिंपल आ जाना है GitHub की वेबसाइट में। अब यहाँ पर आपने आना है और आते साथ ही आपने सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद आपने सीक्रेट एंड वेरिएबल्स, उसके बाद सिंपल आपने एक्शंस में आना है और यहाँ से आपने न्यू रिपोजिटरी सीक्रेट ऐड करना है, तो इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपने नेम देना है। अब नेम आपने यही वाला देना ध्यान से। मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये वाला वर्ड भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूं, आप वहां से Copy & Paste कर लीजिएगा, क्योंकि अगर यहाँ से एक भी वर्ड गलत हुआ तो आपको आगे जाके एरर आते हैं, तो ये चीज आपने ध्यान में रखनी है। फिर आपने TALESCALE वाली वेबसाइट से जो कोड कॉपी किया था वो यहाँ पर आपने पेस्ट करना है और ऐड सीक्रेट पर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखें आपका जो यहाँ पर एक सीक्रेट है वो आ चुका है। अब आपने सिंपल आ जाना है एक्शंस में। एक्शंस में आने के बाद आपने सेटअप वर्कफ्लो योरसेल्फ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपने एक कोड ऐड करना है, वो कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर ये वाला नोटपैड डाउनलोड कर लीजिएगा और इस पूरे कोड को आपने कॉपी करना है ध्यान से, कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, पूरा कोड कॉपी हो। उसके बाद आपने सिंपल यहाँ लाकर आपने पेस्ट करना है और सिंपल यहाँ पर कॉमिट चेंजेस पर क्लिक करके अगेन आपने कॉमिट चेंजेस पर क्लिक कर देना है। अब देखें यहाँ पर आपकी YML की फाइल आ जाएगी। सिंपल आपने जाना है एक्शंस में। एक्शंस में जाने के बाद यहाँ पर आपके सामने देखें rdp का ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने आकर रन वर्कफ्लो पर क्लिक करके अगेन ग्रीन कलर के रन वर्कफ्लो पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ गया workflow run was successfully requested. अब चंद सेकंड आपने वेट करना है, अभी यहाँ पर आपके सामने प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो आपकी जो rdp की प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर स्टार्ट हो गई है। तकरीबन 8 से 10 सेकंड लगते हैं। सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे एक बार और यहाँ से हम सिक्योर rdp पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपकी जो rdp है वो यहाँ पर सेटअप होना स्टार्ट हो जाएगी। अब आपने क्या करना है, जैसे आपके सामने ये इस तरह का लिंक प्रोवाइड करे आपको, आपने इस पर एक बार क्लिक करना है और अगेन यहाँ पर आपने कनेक्ट करना है अपने अकाउंट को TALESCALE के साथ, ठीक है। यहाँ पर देखें ये लॉगिन सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पर चंद सेकंड आपने वेट करना है। इतना हम वापिस चले जाते हैं। देखिए यहाँ पर ये वाला स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है और हमारी जो rdp है यहाँ पर इस स्टेप पर आ चुकी है। अगेन हम यहाँ जाते हैं तो यहाँ पर देखिएगा आपका ये वाला जो सर्वर है वो यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर अब हम थोड़ा सा वेट करेंगे। थोड़े ही सेकंड के बाद आपको जो आपकी GitHub की Free RDP की लॉगिन डिटेल है, जो आईपी एड्रेस है, यूजर नेम है और पासवर्ड आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब अगर यहाँ पर आप इस rdp को लॉगिन करने की कोशिश करेंगे तो आपको यहाँ पर एरर देखने को मिलेगा। तो सिंपल मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ। यहाँ से सिंपल मैं अपना जो आईपी एड्रेस है उसको कॉपी कर लूंगा और सर्च में जाकर हम यहाँ पर रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन सर्च करेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हम वो अपना जो आईपी एड्रेस है उसको पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद आपने शो ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने क्या करना है, आपका जो यूजर नेम है rdp का, वो आपने यहाँ पर ऐड कर देना, लिख लेना है। तो यहाँ पर मैं खुद ही लिख लेता हूँ RDP, मे बी आपका भी यही वाला यूजर नेम हो, वो आपने यहाँ पर टाइप कर लेना। उसके बाद यहाँ से आपने इसको अलाउ करके कनेक्ट पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक करना है और चंद सेकंड आपने वेट करने हैं। मैंने आपको बताया था ना अभी यहाँ पर आपको एरर देखने को मिलेगा, तो वो एरर आपको अभी मिल जाएगा। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो हमें एरर देखने को मिल चुका है। यहाँ से मैं इसको बंद कर दूंगा और यहाँ से इस कनेक्शन को भी बंद कर दूंगा। अब आपने क्या करना है, आपने TALESCALE वाली वेबसाइट में स्टार्टिंग में एक सेटअप को भी डाउनलोड किया था, मैं आपको दिखाता हूँ। ये है वो सेटअप, आपने इस पर डबल क्लिक करना है और यहाँ से इसको एग्री करके इंस्टॉल कर लेना है। ठीक हो गया, यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ। अब चंद सेकंड लगेंगे, यहाँ पर ये आपका जो TALESCALE वाला सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो चंद सेकंड के लिए हम यहाँ पर वेट करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ये जो सॉफ्टवेयर है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देते हैं। अगेन GitHub वाली वेबसाइट में आएंगे। अब जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुआ ना वो आपके इस जगह पर आ जाएगा, ठीक है। ये देखें, ये आपको TALESCALE का मिल जाएगा देखने को। आपने इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर इसको कनेक्ट कर लेना, ठीक है। तो चंद सेकंड लेगा, यहाँ पर मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर ये कनेक्ट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर मशीन पर आता हूँ तो देखिए यहाँ पर हमें देखने को मिल चुका है, यहाँ पर ये कनेक्ट हो चुका है और आपके जो पीसी का नेम है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। मतलब कि आपके जो कंप्यूटर है वो इसके साथ कनेक्ट हो चुका है, पेयर हो चुका है। अब आपने क्या करना है, आपने इसको सिंपल लॉग इन करना है। सेम तरीके से आपने लॉग इन कर लेना है, यहाँ से आईपी एड्रेस कॉपी करना है और आपने रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन पर आना है। यहाँ पर आकर आपने वो अपना आईपी एड्रेस पेस्ट करना है। ये आपने लाजमी से करना है, ध्यान से देखना है अपने। आपने इस पर शो मोर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने rdp का यूजर नेम टाइप कर लेना है, ठीक है। जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे आपने करना है, अपनी तरह से कुछ भी ना करना। यहाँ से आपने इसको अलाउ करना है और कनेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ पर इसको चेक कर लेना ताकि आपको बार बार यहाँ पर यूजर नेम पासवर्ड ना लगाना पड़े। अगेन आपने कनेक्ट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। पहले आपको एरर आया था यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर आपको कोई भी एरर नहीं आया। आपने इसको भी चेक कर लेना और सिंपल येस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपने पासवर्ड ऐड करना है। पासवर्ड आपको ये वाला मिलेगा, देखिए ये पूरा आपका पासवर्ड होगा। यहाँ से आपने इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद सिंपल यहाँ पर लाकर आपने अपने कीबोर्ड की मदद से इसको कंट्रोल we करके पेस्ट कर देना है और यहाँ से आपने ओके पर क्लिक करना है। याद रहे आपने जो इसका यूजर नेम है वो पहले ही ऐड कर देना है, वरना आपको यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड डालने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो जिस तरह मैंने आपको करके दिखाया आपने सेम वैसे ही करना है। उसके बाद सिंपल आपने ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर विद इन सेकंड आपकी जो GitHub की Free RDP है वो आपके कंप्यूटर में लॉगिन हो जाएगी। यहाँ पर आप लोग देख भी पा रहे हो। अब यहाँ पर हम चंद सेकंड वेट करते हैं ताकि हमारी जो rdp है वो कनेक्ट हो जाए। ऑलराइट, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो हमारे GitHub की Free RDP लॉगिन हो चुकी है। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ से हम फाइल मैनेजर में आ जाएंगे। फाइल मैनेजर में आने के बाद सिंपल हम यहाँ पर दिस पीसी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप स्टोरेज वगैरह चेक कर सकते हो। तकरीबन तीन सौ जीबी की सी की ड्राइव है और हंड्रेड जीबी की ऑलमोस्ट आपको डी की ड्राइव मिलती है। तो यहाँ पर आप अपना डाटा स्टोर इजीली कर पाओगे। अब रैम वगैरह भी चेक कर लेते हैं। तो दिस पीसी पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से हम प्रॉपर्टीज में आ जाएंगे। तो यहाँ पर रैम वगैरह भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि इस Free RDP में आपको कितनी रैम मिली है। अच्छा, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो तकरीबन एट जीबी रैम मिली है आपको यहाँ पर। हालांकि बड़ी हैरानगी की बात है, पहले जब मैंने rdp क्रिएट की थी मुझे यहाँ पर सोलह जीबी की रैम मिली थी, लेकिन अब आपको आठ जीबी की रैम मिल रही है। हो सकता है आपको सोलह जीबी ही मिले। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने नजर आ रहा है। यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ से इसको भी हम क्या करेंगे, बंद कर देंगे। अब यहाँ पर क्रोम ब्राउजर मैं ओपन कर लेता हूँ आपके सामने। यहाँ पर आपको फायरफॉक्स और क्रोम ब्राउजर प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपने सिंपल इसको डोंट साइन इन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसको गोट इट पर क्लिक कर लेना। आपका जो क्रोम ब्राउजर है वो रेडी टू यूज हो चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको rdp की लोकेशन चेक नहीं करवा रहा क्योंकि ज्यादातर इस Free RDP की लोकेशन जो है वो यूएसए की होती है। इंटरनेट स्पीड मैं आपको चेक करवा देता हूँ क्योंकि इंटरनेट के हवाले से काफी लोग कमेंट करते हैं कि भाई हमें फास्ट इंटरनेट वाली rdp क्रिएट करना सिखाएं। तो हम यहाँ पर स्पीड टेस्ट सर्च कर लेंगे। यहाँ पर मुझे मिल चुका है, मैं सिंपल इसको सर्च कर लूंगा और ये कैप्चा भी लाजमी आता है, फर्स्ट टाइम आपने इसको भी फिल करना होता है लाजमी से। और राइट, यहाँ पर मेरा कैप्चा वेरीफाई हो चुका है और यहाँ से हम स्पीड टेस्ट वाली वेबसाइट को न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर मैं आपको इंटरनेट स्पीड चेक करवाता हूँ। इंटरनेट स्पीड तो भाई यहाँ पर आपको जीबीज में मिलती है, उससे कम यहाँ पर कोई सीन ही नहीं है। सिंपल मैं यहाँ पर गो पर क्लिक करता हूँ और आपके सामने अभी देखिएगा कि कैसी कमाल की आपको इंटरनेट स्पीड देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो तकरीबन टू जीबी तक इंटरनेट स्पीड चली गई है। अच्छा, ये तकरीबन तीन से चार जीबी तक भी चली जाती है, तो ये ऊपर नीचे मामला होता रहता है। अभी भी देखें तकरीबन टू जीबी का आपको यहाँ पर इंटरनेट स्पीड देखने को मिल रही है और जो अपलोडिंग स्पीड है वो टू जीबी से भी ज्यादा है। तो इंटरनेट के हवाले से आपको परेशान नहीं होना। और यहाँ पर मैं इसको बंद कर देता हूँ। अब सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि इस rdp में आप अपनी मर्जी से भी कोई सॉफ्टवेयर वगैरह भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपके सामने ओपरा ब्राउजर डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। बाकी आप अपनी मर्जी से जो भी आ, आप विंडो का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना चाहो, इंस्टॉल करना चाहो, वो आप इस rdp में इजीली कर पाओगे। ठीक है, मैं आपको जस्ट एक प्रूफ के तौर पर ये दिखा देता हूँ, वरना भाई कुछ लोग आके कह देते हैं कि भाई ये नहीं हो रहा, फलाना नहीं हो रहा, ढमकाना नहीं हो रहा, ये चीज नहीं बताई, वो चीज नहीं बताई। तो इस तरह के बहुत सारे कॉमेंट वगैरह फिर आते रहते हैं। तो इसीलिए बेहतर है कि मैं आपको लाइव करके दिखा दूं सब कुछ, ताकि बाद में कोई ये कहने वाला ना बने। तो यहाँ से मैं सिंपल डाउनलोड नाउ पर क्लिक करूंगा और यहाँ से हम ओपरा ब्राउजर का जो सेटअप है उसको डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ पर क्लिक करके मैं इसको इंस्टॉल भी कर लूंगा। ठीक है, यहाँ पर देखें एक्सेप्ट एंड इंस्टॉल पर मैं क्लिक करूंगा, यहाँ से भी इसको एक्सेप्ट कर लूंगा। तो यहाँ पर देखें हमारा जो ब्राउजर है वो यहाँ पर इंस्टॉल और डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ से मैं अपना ये क्रोम ब्राउजर बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं ताकि हमारा जो ब्राउजर है वो इंस्टॉल हो जाए। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो तकरीबन 10 से 20 सेकंड के अंदर ही हमारा जो ब्राउजर है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पर सिंपल मैं गेट स्टार्टेड पर क्लिक करूंगा। यहाँ से मैं सिंपल इसको लेटर पर क्लिक करूंगा, पता नहीं कुछ डिफॉल्ट सेटिंग करवा रहा था। तो यहाँ पर मैं एक न्यू टैब ओपन कर लेता हूँ और ये जितने भी पुराने टैब ओपन है इसको मैं यहाँ से बंद कर दूंगा। ऑलराइट, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो हमारा जो ब्राउजर है वो रेडी टू यूज हो चुका है। अब मैं इसके अंदर कुछ भी सर्च वगैरह कर सकता हूँ, इसको यूज कर सकता हूँ। बस ये मैंने आपको इसलिए डाउनलोड करके दिखाया, इंस्टॉल करके, कि आपको यकीन हो जाए कि इस Free RDP में आप अपनी मर्जी से भी कोई सा भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हो।
अब इस Free RDP को आप अपने किसी भी काम के लिए इजीली यूज कर सकते हो। अगर आप क्रोम की प्रोफाइल जनरेट करना चाहते हो मल्टीपल, वो भी आप जनरेट कर सकते हो उस क्रोम प्रोफाइल जनरेटर से, जितनी भी चाहें वो भी आप इजीली कर सकते हो। अभी मेरे पास वो टूल नहीं है, वरना मैं आपको करके भी दिखा देता। आपको इंटरनेट वगैरह पर मिल जाता है, आप इजीली उसको डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। तो यहाँ से मैं इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैं इसकी टाइम ड्यूरेशन का बता देता हूँ। तकरीबन छह से आठ घंटे के लिए आपको ये rdp मिलती है, उसके बाद ये बंद हो जाएगी। जब ये बंद हो जाए आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको अगेन रन वर्क फ्लो का ऑप्शन मिलेगा, आपने उस पर क्लिक करना है। अगेन आपकी यहाँ पर ये जो rdp है वो सेटअप हो जाएगी, ठीक है। आप फिर इसको इजीली यूज कर पाओगे अगेन। और जैसे आपका काम कंप्लीट हो आप यहाँ से कैंसिल वर्क फ्लो पर क्लिक करके इसको यहाँ से बंद कर दीजिएगा। आपकी जो rdp है, जो आपका ये सिस्टम चल रहा होगा, वो भी यहाँ से इजीली क्लोज हो जाएगा। फिर जैसे आपकी rdp का काम कंप्लीट हो जाए आपने यहाँ पर क्लिक करना है और इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से इसको आपने डिस्कनेक्ट कर लेना है। इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ये डिस्कनेक्ट हो चुका है। इस तरह आप इस Free RDP को इजीली यूज कर सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो से काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। कुछ भी सीखने को मिला है तो जल्दी से हमारी इस वीडियो को लाइक करो। कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर आप ऐसा करें, अगर आपको कोई एरर आता है आप उसका स्क्रीनशॉट लें, आप हमारा जो Facebook Group है उस पर जाकर उसकी पोस्ट कर दें, ठीक है। Facebook Group का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे क्या होता है कि हमें पता लग जाएगा कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। इस तरह कमेंट करते हो अक्सर औकात उसकी समझ नहीं आती, तो प्रॉब्लम की स्क्रीनशॉट लेकर आपने ग्रुप में जाकर पोस्ट कर देनी है, तो वहां से देखकर मैं आपको उसका सोल्यूशन भी बता दूंगा। अव्वल तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, अगर मुझे वहीं समझ आ गई तो मैं आपको वहीं पर ही उसका सोल्यूशन बता दूंगा, नहीं तो आप जाकर Facebook Group में पोस्ट कर दीजिएगा। अगर आप लोग यही वाली Free RDP मोबाइल में यूज करना चाहते हो तो आप हमारी ये वाली वीडियो देख लीजिएगा, इसमें भी मैंने आपको सेम rdp मोबाइल में क्रिएट करना सिखाई थी। तो बस वीडियो को एंड करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कर लीजिएगा। अब मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।